नमस्कार मिस्नेहा, साम संजीवनी या आरोग्य विशेश कारेक्रमात आपले स्वागत सौथा टप्या तिल कैंसर आणी इम्यूने थेरेपी या विश्वारापन चर्चा करना रहोत आणी यावर मार्गदर्शन करना सथी आपया सुबत आहेद संभाजी नगर से प्रसिद्धा आयूर्वेद तदने आणी कैंसर इम्यूने थेरेपी याणी कैंसर वरिल उपचार या विशेश कार्याचा सनमान मनुन मोस्ट स्टाइलिश इन आयूर्वेद पुरसकार सुधा डॉक्टर आईजी पटेल याना म्यालेला है तर नुक्ताच सकाय मीडिया ग्रुप सा सुधा आरुग्य संपदा हा बहुमान तनना म्यालेला है दॉक्टर आईजी पटेल है ताराबाई लिमाय आयूर्वेद होस्पिटल पुने तसस चेस्ट क्लीनिक दादर मुंबई इथा सुधा कार्यरत होते आज त्यांचा यशस्वी कैंसर चिकित सेची ओड संबाजी नगरलास नाही तर संपूर्ण महारश्ट्राला लागलेली आहे करन त्यांचा कड़े येनारा रुगुन हाएक वेगडी आशा बलगुन त्यांचा कड़े ये तस तो आज डॉक्तर सुधा या रुग्णांची कधिस निराशा हो देत नाही चिकित सेचा शंबर टक्के यशस्वी परिणाम त्यांचा दिसुने तो तस आज ते संपूर्णा महराश्टा तस नहीं तर संपूर्णा भरतात सुधा त्यांचा या उपचारांची आणि तांचा मारफत केला जनार्या समजा सेवेची अनुभूती सुधा ते देतात आज ते शंबर का खाटान सा कैंसर इम्मुनुथेरपी सेंटर जाहे ते अउरंगा बाद में जे संबाजी नगर इते आहे तस इते इतर वैद्यकिया सुवीधा उपलब्धा आहे तस तस आईसी उ, ओ, टी, पैथलोजी लाब, मेडिकल स्टोर सुधा तैंचा या सिल्वर लाइन मल्टी स्पेशालिटी होस्पिटल मथे उपलब्धा है, चरातरमक चर्चला सुरुवात करिया, डॉक्टर, आजकाल कैंसर सा प्रमान वाडता है, अगधी असा नहीं है कि फक्त जानना कही वाइट वैसन आहे तैनना स्वक्त हाजार होता है, अगधी लाहान मुलान दूसरा की इटिंग हैबिट्स जा बदलेले अपला जंक फूड और प्रमान वाड लेले, तसा पेस्टिसाइट जा दो यूज होतो है, अपला भारता मते अनकंट्रॉल्ड प्रमानात तेचवर्ती का ही निर्भंधन आही तै कि किती प्रमानात यूज करावा कि असा कुट प्योग करून तेचे पेस्टिसाइट जा प्रमान आही पहा जानमदे अनी फळानमदे खूब जासता प्रमान अतसता ते पने एक मुख्य कारण आही दूसरा वाटर कांटिमिनेशन आही कि पाने अमदे सुद्धा पेस्टिसाइट मिक्स के ले ताता बरैस्टिकानी तर तैचाही एक कारण आ सुषकता कैंसर वाटनेसेटी बदलती जीवन शाही हली तर एक मुख्य कारण आही अता जीवन शाही घथा स्ट्रेस हा कूब प्रमानात वाटलेला आ है सग्रीक्छे कॉम पेडिशन आही मग काम करने चे जे पदता आही की इक करण आहीं कि ते पने कारानी कैंसर वाण है कि, stress release factors जाहे, ते कमी हुन दातात, आनि छोब, जे नत्रल असाला, जे आहार असाला पाइ जे नैचरल वेड़े वर वागेर, ते प्रकार नहीं हो, ते आज हो, जुझ झंक फूड अनि फूड अनि प्रोजन फूड वगरे यह प्रमान जासता है, तम ब लागी तरपी नाय तरपी नहीं करने नहीं हो तरप लेला नहीं तरप यह में अच्छान पर परिद्धे पुछलेलन नहीं तर यह मधेकाई आसता की वीज्जे मेडीशिन सस्ता है गोलन दो आयवी इदो आज जाता क्यों GRU जानी क्या होता है कि जा सेल्स थे रीजनरेशन उप सेल्स होती है कैंsa सेल्स वरतेवों काम करता है कि Cancer सेल्स hai सार ऊंवर्टेटो नर्माल सेल्स आशी कुछले ही थेरपी नहीं कीचे इम्यून बुस्ट करून, तुमचा बोडी लास ते ही कैंसर चे सेल्स रजिस्ट होई लास और इते कन्वर्ट होती लहड़ो नॉर्मल सेल्स मदे राश्या प्रकारे ही किस्टा काम करते आशी तेचा नकीच फाइदा कैंसर चा रूगनाना होता है आथा दिवसें दिवस ही जास्त प्रमानत यूज होते है सगडीकरेच शगया होस्पिडल्स मदे सुधा इम्यून थेरपीच उपयोग जास्त प्रमानत हो, माक चार ते-पा आफ्टर तुम्चा गड़े अनेक वर्ष एमिनट थेरपिस्ट मनन काम करता है तुम्चा या वर्ष संशोधन काय सांगता कोंटा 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 प्रकार से कैंसर ग्रस्त रुगना तुम्चा कड़े अनेक जितके कैंसर चे प्रकार आये ओरल कैंसर बेस्ट कैंसर युटेराइन कैंसर लंग कैंसर लिवर कैंसर सग्या प्रकार चे कैंसर चे रुगना अने आमी तरना इम्मिनो थेरपी द्वारे ट्रीट करूं नकिस्त चा तरना फाइदा होतो आने ते व्याव सिप पड़े आजार आजार आपसुन मुक्त होता डोक्तर पोटाचा कैंसर बदल बुलाचा जला तर याचे कई प्रकार आहेत का? पोटाचा कैंसर मदे जे प्रकार आहेते लिवर चा कैंसर असतो परत स्टमक कैंसर असतो कोलन कैंसर असतो परत पिताशाय चा कैंसर असतो आनी पैंक्रियास सा कैंसर असतो टाले में तपया आफ पांक्राइस तेल अवाज़ आफ देवर्णोर कुछ के अवाज़ता है गार, तो डियेवर्ण बॉलग स्प्राइड पांक्रियास, को बॉलोग में अबचिज उता है, लागी स्प्रेड़ राया अब दो लिवर्ण आफ फा तो लागे, अश्टे है नो करना जितके इमेजेट तचे ट्रीटमेंट फास्ट करता हैल पोटाचा कैंसर मदे तितका तेचा उपयोग जास्त प्रमानत होतो आणि जब फास्ट प्रमानत ती ट्रीटमेंट त्या पेशेंड लापन अवेलेबल करूं दिली तरन किस तचा फायदा होतो आछा अधा पोटाचा जो कैंसर आहे पोटाचा कैंसर ताचे विविधा प्रकार आणि या विविधा प्रकारांचा उप्चार पधद इन मधे इम्योन थेरपी चा वापर या बदल जरा विस्त्रुतमा हेती सांगा चोली फोटाचा कैंसरमेदे चुछ बढ़ेच वड़ा फोटेच परन्त फोटाचा कैंसरमेदे तर तेयाचा इमिनो थेरापी बढ़ेच वड़ा काई होता की आशा वेडी तेला किमोधेरापी रिडियेशन सुद्धा देता है अशा वेडी त्या रुगनानसाथी आपन किमोधेरापी अथ्यांत प्रभावी पने उप्योग करूं त्या पेशनला आजर अपसुन कमी मुक्त करूशकतो। क्यों जे आजार हाए तेचा प्रमान सुधा कमी करूशक्तो कि जेने करूँ त्या पेशनला कही त्रास ना होता त्याचा जे लाइफस्टाइल हाए त्या अरे गिल्दर होईल त्याचे जे त्रास हाए त्याचा तुन त्याला आपन मुक्त करता है टर लिवर केंसर में साथ ना जे बरत ठोड़ा काहा होता कि काविर सरकी लक्सर निनरमान होता त्याजित कि काविर सरकी लक्षर निरमान जाल अन्साथ सब्सक्राइब करते हैं तो कमी होने चाहिए वाड़त जातो तर आश्यारूगनाद मदे योग्या वेड़ी इतला इमिनो थेरोपी दिला तर नकिस्ताचा फाइदा हो तो आनी ते रूगनसुद्धा आपन कैंसर पस्तून बरे करूशुद। नकिस अबन आणखी कैंसर प्रभावी ही इमिनो थेरोपी कशाब रकारे आहे तसस जर कैंसर तचाचाच स्टेजस प्रमाने चवथा टप्यात आलेला असेल फो स्टेश कैंसर असेल तर इमिनो थेरोपी चावापर करूँद आपन रूगनास जीवन जी आहे ते सुधारू को यह विश्य आपना आणखी जानूंगे ना रहो डोक्टर आईजी पटेल यांचा करूँद मात्रत आधी चोटासा ब्रेक यह कॉंबिनेशन अपन कशापर करें वापरू शकतों आणी सग्यात महत्वाचा लंग कैंसर पेशेंट्स मधे इमिनो थेरपी चावापर केले और कुटला प्रकार्चे रिजर्ट्स तुम्हाला दिचले लंग कैंसर मधे इमिनो थेरपी अत्तीशे उत्रुष्ट पने का करते आणी लंग कैंसर मधे जी लक्षनास ताथी कंटीनियूस खोकला आए ने किमा वेट लॉसी टीबर्कुलसी सरकी लक्षनास ताथ तामोले सुद्धा तच डाग्नुसिस मधे बरेच बड़ा लेट हूँँदा तो आणी ते लिवर परें तो सुद्धा जाता तर फोस अगड़ा स्ट के तेंचे वीकनेस मुडे बड़ेच बड़ा डॉक्टर सुद्धा आवइट करता ता तर आशा पेशन मधे आपन इमिनो थेरपी देऊं तया पेशनला नकिस्ट अचा फायदा होतो आनी लंग कैंसर सुद्धा आपन बड़ा करू शक्तो देंचा लंग कै आपने पाणी जालेला आखेल के उआटना चालता ना दम लागता आखेल तर आच जो गेते निदान वेरी खेला नि लॉकर निदान जाला तर लॉककर उक्चार दिले लंग कैंसर मधे तना कीस फायदा होतो आच यह लंग कैंसर पेड़ जरी अशेल दूसरा ओर ओर्गन तेह प्योग करूँ तया पेशन्द ला ट्रीट करूशकतो आणि तया रुगनाला पन तया आज आरा पसुन बढ़ा पेखी रीलीफ करूँ के वहां पुर्ण पने बढ़ा करूँ तया चीकिस्ता करूशकतो डुक्र आणखे कोश्ट याना ता स्त्रियान चा बब्धित, मैं जे स्त्रियान मदे जे कैंसर प्रकार अढ़ताथ त्या वेशे थोड़ी माहीती त्या स्रियान मदे अढ़रनारे मुख्या जै आहे ते breast cancer आहे आणी दुसरा CEs Er hoods मंझे गर्भाशये चा गर्भाशये मुखअचा तर बाकी स्द्दा कैंसर इस डुन कनसर मुख्या तवे क्रों न आढ़ता दुसरा कि फिमेल अर्गान जी आह सा घार जे ट्रीमेंट था रुटीन ट्रीटमेंट था रीमोल अ ब्रेस वाजा जी था हमा ज के सकाकर ज्लियिधृ ज्ञार जाए जीतक्टा नाविदी का जैक्स prone हाएows तेंचा जे लाइफ स्टाइल असता क्यों तेंचा जे जॉबस ता तिते कुटले ही इन्फुरेटी कॉंप्लेक्स नहीं ता ते वर्किंग करू शकता तानी आपले पुर्णा जी लाइफ आहे ता पुर्णा परत ट्रीटमेंट सा प्ले अंतर ते परत आपले जॉब अगरे जॉइन करू शकता तानी तेंचा कॉंफिदेंट कुटे ही लूज होत नहीं अचा प्रकार चा ट्रीटमेंट आमचा होस्पिटल आमी दे द्वाहे अचा बरेश रुगनना फाइदा जालेला है मुदे जॉब आमन शिंटम स्थाद की गर्भा शाया जो कर परोग असतो तात स्रगयत कमन सिंटम महझे की जी पिरेड असता दोन नो दोन पिरेड चा मतला जो ग्याप असतो ताचा मदे रक्तस्राव हो नहीं क्यों गर्भा शाय चा ठीकाने जख्खम होने तर ये चासा त इंपल टेस्ट अस्तात काई पैप स्मेर असता है काणी दूसरा सुनोग्राफी मदे सुद्धा गरवशयचा कैंसर बर इस वड़ा डिटेक्ट होतो तर अशाप्रकार चे जर कोणा ला रुगननना क्यों बाकी श्री आनना अशाप्रकार चे जे सिम्टम सस्तिल की प्रेड में अधे रकते सरह होता से बंद्रावे दिशी श्वडावे दिशी कि माँ अठोय दिशी कि में दोन प्रेड चाम है असे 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 तर तर अचा योग्यते निदान करा और गरवशयचा ठीकानी कुटली जख अखम नबरी होनारी मैं ज़चा देवन सुदा जखम तर अचा प्रकार्ची जखम नबर असेल तर तेचा योग्यती तपास निदान करता है लवकर आत लवकर निदान करून लवकर उपचर के ले तर नकीचा कैंसर सुदा आपन पूर्ण पने बरा करूशा अनकीच ड़क्टर स्त्रियान मने जो ब्रेस्ट कैंसर आढ़ा तो ग्रस्ता रुगनाना आपन इम्नो तर इम्नो तरापी दिली तर साधर और कोंता प्रकार से बदल त्यांचा शरीरा ताड़ा हताथ अचली ब्रेस कैंसर में असता ते ट्यूमर नियमान धाले ले असता ते एमिनो थेरपी नी डे बाई दे रिडियूस हो जाता ता आणी अपरमान ते और ले तरी ते लापला स्वाजिकल रिमोल करता है तो शक्यतोर हम चाले अमिनो थेरपी नी ब्रेस कैंसर तो नाइटी परसेंट परांतव सुद्धा कमी होंदा ता की तेला ओपरेट करना सुद्धाई इजी होंदा तो क्यों थे आपको थलीग डिपरमि अगसे मतली बलर्ड कैंसर पिताए कापे अगारू प्रूप करों केसे संप्लाइशा दिखरेक। कमी हो जाते ब्लड, प्लेटलेट, बाके डबली वेसी, तेचा सुद्धा आपन उप्योग इमुन थेरपी जा उप्योग करूं, प्लाट कैंसर सुद्धा आपले लाट ट्रेट करता है प्लाट कैंसर आपले लाहन मुलान मदे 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 लाहन मुला पटिशा अवाखे चान्सर वेक्षा तर तहला पन लिंफोमा जो ऐत गाठी-गाठी निर्मान उता प्षयरामधे ऑपन लिंफोमा पन इम्मुनो थरापी नी निकिस खूब चंग ले प्रकारीय अपन तहला टीट करता है तौ तो लेंफोमा जो अस्वतो तो लहन मोलान मोठान मदे प्रते केज मदे अपला अडूर ने तो एचे आमधे जे टेस्ट असतात के एचे सिंपल बायोप्सी क्यों अमग ब्लाद टेस्ट जासतात्या टेस्ट करूं ते चानुसर आपन तेचे पैरमेटर ठरूं ते किती प्रमानात ट्रीटमेंट ला रिस्पॉंड करता प्रमानात आतजार कमी हों दो है पना उतल PvdL बक्त आता है तो, magta प्रमानाे कांसर कैंसर क्प्रा है क्प्ला य प्रकार MA रिकारे वहे último, प्लाद प्रकार कांसर अपल एचे जो ऐख ठेसीजी, अदोर ने किस आटतारीया जा quests अरूमुल्वर्वात यांसर देशी कांसर न यहां रुगणान कड़े आशा कुठलीज नस्ते आता वंजे माजा जीवनाचा अंत हाँ होना रस असा तानी मनाद गाठ वनाऊन इतलेली आस्ते अधर आच एकान दर इताच इमुने थेरपी कैंसर चा चाउत्या टपया मदें अपलाला कशा प्रकार जीवनाचा दाई ने ठरू शकते नकीज इमेन थेरपी फोस्टेज कैंसर चा रूगनान साथे जीवन दाए नी आहेच आणि बड़ेज पेशन फोस्टेज कैंसर चा सुद्दा बड़े होता ता अज अज बद समझू नहीं कि फोस्टेज कैंसर धाला कि मनुनाता संपलाई जगर आईशुमानात संपलाई ता कि फोस्टेज कैंसर सुद्दा आता ट्रीट करता है ता आणि तला पुर्णा रूगना सुद्दा बड़ा हो शक्तो फोस्टेज कैंसर पासुन आम चकड़े आशे बड़े च रूगना है कि फोस्टेज कैंसर पासुन बड़े था लेला है ता आणि फोस्टेज कैंसर धाल डिमीनल कैंसर ज़्टा लंग कैंसर हां एक फॉस्टेज थो ब्रेस कैंसर बड़ेश भड़ा लपोल्य मुड़े लेटर स्टेज लेटर सेज में बड़ेश वाज़ा सांगत नए गाठी अस्टा ब्रेस मदे तर रुगन सांगत नाई कि योँआ डोक्त रहना दाकवत नहीं काँ जुटा तो लंग मादे जातु लंग मादें लिवर मदे अ ब्रेंड मदे अशह प्रकारे तो spread up हो उन ब्रेस कैंसर सुधा ब्रेस्टेज पर उन्त पॉस्तू और यासे बरेज किस सामचा बगने थे तातकी ब्रेस कैंसर आई इंडि फ़ोस्टेज पर उन्त गेले आपन बरे करना इमने थरपीचा उप्योग करून नकिस्तेचा फायदा हो त्या रुगना नहोतो आणि ते रुगन पुर्णपने बरे हो शकत। डोक्टर, वियसन दीनता जानना आसते, तियात विशेश्टा गुटका पान मसाला तंबाखुसा वियसन, कि वा दारुटसा वियसन, आशानना कि वा सिग्रेट चाहू दुम्र पान, याचा मोया सुधा तोंडाचा करकरोग होतो, कि वा जीबेचा गांसर होतो, तर यात एक पर्या ऐसा उसतों की जीब काड़ून टाकने तर मग रिमुवल ओफ ओर्गन पेक्षा ही इमुनो थरीपी जर आपन या प्रकार शा कैंसर मदे वापर ली तर आपन कशा प्रकारे रुगणाला जीवन दान देऊशक्त। नकीच अपन ओरल कैंसर मदे शुद्धा बरेच वड़ा फोर स्टेज परंत गेलेलास तो जीबेचा कैंसर सुद्धा तर आशा वड़ी तेना ओपरेट पन करता एतने तर आशा वड़ी तेना इमुनो थरापी चापन दर उप्योग करून गितला तर नकीच तेचा फाइदा आशा रुगनन ना होतो आणी अपन ते होगनना इमुनो थरापी देऊन तेना अजर ब़ा करू शकतो ओरल कैंसर मदे घषा चाथा कैंसर जो श्तो फैरींग्ग्स लेर्िंग्स अच्छे जे कैंसर असता तर लेरिंग्स फैरिंग्स चैंसर मदे बरेच वड़ा ते इन जितके प्रकारचे कैंसर आहे जिवेचा कैंसर बक्कल में कोजा तर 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 लेटर स्टेजस पर आंत गेला तर नकिस्त चा इनो प्रेवल असेल तर अपन फो स्टेज कैंसर सुधा आपन रिवाट करू शक्तो एमिन थरपी द्वारे असेल तर अजिवाद घबरो नका आणि तर योग्याती ट्रीटमेंट जर घथ ली तर नकिस्त चा फाइदा आपला रुगना ना होतो आणि रुगना कैंसर बसुन बरे हो शक्ता तर अपन पाहिलात कि 17 अपधिल कैंसर कुन तेही प्रकार सा कैंसर आसो 15 अपधिल कैंसर वर इम्मुन थरेपी कशा प्रकारे प्रभावी थरते तेमा तुमाला जर या थरेपीचा लाब गेहेचा असेल लोगना रुगना दर तुम्ही डॉक्तर आईजी पतेल याना संपर का साधू शक्तानी तेया साथी स्क्रीन वर्जे नंबर दिले ते नोट डाउन करूं गिया डॉक्तर राईजी पटिल तुमी इधियाले तेस ठीकप कुपा भार तुमसे यानतर इधिया स्थामतर पुन्हा भीटोया नवीन विश्यान सहाणी नवीन तज्यान सहा तो परियांतर नमस्कार